नमस्कार दोस्तों, J S B B smart study में आपका स्वागत है। आज अपन राजस्थान की जलवायु के बारे में चर्चा करेंगे। जलवायु किसे कहते हैं? जलवायु किसी स्थान विशेष पर वर्ष भर की मौसम संबंधी दशाएं जलवायु कहलाती है। जलवायु वायु की दीर्घकालीन अवस्था होती है, मौसम वायु की अल्पकालीन अवस्था होती है। मौसम या मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के मौसम, जिसका शाब्दिक अर्थ है पवन की दिशा या दशा। अब बात करते हैं भारतीय मानसून जलवायु की सर्वप्रथम व्याख्या अरबी यात्री अल-मसूदी ने की थी। किसके काल में? गुर्जर प्रतिहार महिपाल के शासनकाल में। नेक्स्ट है, जलवायु के आधार पर राजस्थान में ऋतुएं तीन ऋतुएं होती है, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। अवधि देखें इनकी, मार्च से मध्य जून तक ग्रीष्म ऋतु और मध्य जून से सितंबर तक वर्षा ऋतु और मध्य नवंबर से फरवरी तक शीत ऋतु। महीना देखें तो ग्रीष्म ऋतु में जून, वर्षा ऋतु में अगस्त और शीत ऋतु जनवरी। अब बात करते हैं जिला, चूरू ग्रीष्म ऋतु और वर्षा ऋतु में झालावाड़ और शीत ऋतु में चूरू। स्थान देखें दोस्तों तो फलोदी, माउंट आबू और माउंट आबू। विशेषता देखते हैं इनकी, लू भरी लू या धूल भरी आंधियाँ और न्यूनतम आर्द्रता, और इसमें होती है दोस्तों पूर्वैया और इसमें होती है माउट। सर्वाधिक आर्द्रता और शीत लहर। अब बात करते हैं अपन मानसून प्रत्यावर्तन का समय अक्टूबर से नवंबर है। सर्वाधिक आर्द्रता वाला महीना अगस्त और जिला अगर पूछे तो झालावाड़ है। न्यूनतम आर्द्रता वाला महीना अप्रैल है दोस्तों और जिला जैसलमेर है। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू और न्यूनतम है सम जैसलमेर में। राजस्थान की जलवायु प्रदेश पांच है। कौन कौन से? शुष्क प्रतिनिधि नगर है दोस्तों जैसलमेर और अर्ध शुष्क जोधपुर और उपादर प्रतिनिधि नगर जयपुर और आदर सवाई माधोपुर प्रतिनिधि नगर है सवाई माधोपुर और अति आदर में है दोस्तों झालावाड़। जलवायु के आधार पर राजस्थान को पांच जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया गया है। कौन कौन से? राजस्थान के जलवायु के आधार पर पांच प्रदेशों में विभाजित किया गया है राजस्थान।
में जलवायु को। शुष्क जलवायु प्रदेश, यहाँ दोस्तों वर्षा होती है 10 से 20 सेंटीमीटर और ग्रीष्म ऋतु में तापमान होता है 45 से 50 सेंटीग्रेड। शीत ऋतु में शून्य से आठ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रहता है। प्रतिनिधि नगर जैसलमेर है, विस्तार क्षेत्र है शुष्क रेतीला मैदान, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, दक्षिणी गंगानगर और पश्चिमी जोधपुर। अब सेकंड इसकी विशेषता के बारे में चर्चा करेंगे तो इसमें मरुविद वनस्पति जेरोफाइट्स पाई जाती है और ग्रीष्म ऋतु में लू, धूल भरी आंधियाँ चलती है। दैनिक व वार्षिक तापांतर उच्च होता है। नेक्स्ट है सेकंड अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश। इसका विस्तार है अरावली के पश्चिम में गंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू, चूरू, नागौर, जोधपुर, पाली। इसकी विशेषता देखते हैं, स्टेपी तुल्य वनस्पति पाई जाती है। ये इंपॉर्टेंट है, स्टेपी तुल्य वनस्पति पाई जाती है अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश में। इसका प्रतिनिधि नगर जोधपुर है। अब तीसरा देखते हैं उप आर्द्र जलवायु प्रदेश। वर्षा यहाँ होती है चालीस से साठ सेंटीमीटर और तापमान ग्रीष्म ऋतु में रहता है अट्ठाईस से चौंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। प्रतिनिधि नगर जयपुर है और विस्तार अरावली के समांतर वाला क्षेत्र जयपुर, अलवर, दौसा, अजमेर, भीलवाड़ा और टोंक और अंतिम है सिरोही। अब बात करते हैं फोर्थ अर्ध जलवायु प्रदेश। वर्षा साठ से अस्सी सेंटीमीटर, तापमान तीस से चौंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। प्रतिनिधि नगर सवाई माधोपुर, विस्तार क्षेत्र भरतपुर, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, बूंदी, राजसमंद और चित्तौड़। नेक्स्ट है पांचवा अति आर्द्र जलवायु प्रदेश। यहाँ वर्षा होती है अस्सी से सौ सेंटीमीटर प्लस ही होती है यहाँ और तापमान तीस से चालीस सेंटीग्रेड ग्रीष्म ऋतु में और शीत ऋतु में बारह से अट्ठारह डिग्री सेंटीग्रेड। प्रतिनिधि नगर दोस्तों यहाँ का झालावाड़ है जो सर्वाधिक वर्षा होती है यहाँ। विस्तार क्षेत्र देखते हैं इसका झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, माउंट आबू। इसकी विशेषता है अति आर्द्र जलवायु प्रदेश की विशेषता है सवाना तुल्य वनस्पति पाई जाती है और ये सबसे छोटा जलवायु प्रदेश है। थैंक यू दोस्तों। नेक्स्ट कोपेन और टिवार्था और थ्रनवेट इनका भी वीडियो आएगा। ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपके पास आए। जय हिंद। थैंक यू दोस्तों।